नमस्कार दोस्तों, मैं अंकुर उपाध्याय स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने YouTube channel Share Market Analysis में। वीडियो शुरू करने से पहले सबसे पहले तो प्लीज कमेंट बॉक्स में ये बताइए क्या मजा आया आज की मार्केट में। मुझे तो आ गया, काफी शानदार तेजी देखने को मिली है बाजार में एंड जाते जाते भी एक शार्प अपटिक देखने को मिला। लीडरशिप बैंक निफ्टी कहीं ना कहीं कह रहा था कि भाई साहब आज तो बस मुझे उड़ने दो हवा में। मार्केट की बात करें तो निफ्टी में 450 पॉइंट्स की तेजी के साथ बाजार अभी ट्रेड कर रहा है एंड ऑलमोस्ट बंद होने वाला है। मेरी कोशिश रहेगी जैसे ही बाजार बंद हो या फिर बाजार होने बंद होने में 2-4 मिनट हो तब तक ये वीडियो आप तक पहुंच जाए। लेकिन नजर जरा बैंक निफ्टी पे डालिए। निफ्टी तो 2.6% की तेजी में है, लेकिन बैंक निफ्टी में 3.31% की तेजी। 39,000 के ब्रेकआउट के बाद तो निफ्टी बैंक निफ्टी रुकने का नाम ही नहीं लिया एंड इनफैक्ट पूरी मार्केट ने आज किसी भी लेवल से गिरावट नहीं दिखाई। एंड जो लोग दो दिन पहले संडे को डाउ जोन्स देखकर बिल्कुल भौचक्के हो गए थे कि भाई अब क्या होगा, बाजार खत्म हो जाएगा और क्रैश और लाइक this, आज सब कहीं ना कहीं बुलिश हैं एंड सब अब नेक्स्ट फ्रेश हाइज की तरफ की सोच रहे हैं। क्या ऐसा होगा? चलिए इसके बारे में तो बात करेंगे ही करेंगे, लेकिन स्टॉक्स के बारे में बात कर लें पहले तो। स्टॉक स्पेसिफिक एक्शन आज जो शानदार हुआ है, जरा मार्केट ब्रेथ पे नजर डालें एनएससी पे तो 1530 शेयर्स पॉजिटिव हैं, जिसके सामने 400 शेयर्स नेगेटिव हैं। और इंडेक्स देखिए आप, आज के सेशन में ऐसी कोई इंडेक्स ही नहीं है जो एक परसेंट से कम बढ़ी हो। मैक्सिमम निफ्टी फाइनेंस सर्विसेज की इंडेक्स लगभग साढ़े तीन परसेंट की तूफानी तेजी, रियलिटी इंडेक्स में भी साढ़े तीन परसेंट की तेजी, बैंक निफ्टी 3.3% तेज, IT stocks जिन पे सब बियरिश हो रहे थे ठोक के कहा था बेचना नहीं है। पिछली दो दिन की कंटिन्यू वीडियोस देख लो, एक बार भी आपसे सेल रिकमेंडेशन नहीं दी, हमेशा बाय और एवरेज की बात करिए, बिल्कुल नहीं बेचना है, कुछ दिक्कत नहीं है। एंड आज 2.7% की तेजी निफ्टी आईटी में, ऑटो इंडेक्स ढाई परसेंट ऊपर, लंबी लिस्ट है, हर जगह बड़ी तेजी देखने को मिल रही है। निफ्टी के सारे के सारे शेयर्स पॉजिटिव हैं एंड 13 शेयर्स तो ऐसे हैं 50 में से जो 3% की बड़ी तेजी दिखा रहे हैं, 3% से ज्यादा। एक ऐसा शेयर है जो 5% से तेज है, वो है बजाज फिनसर्व। स्टॉक ने अपनी आज के सेशन में बोनस और स्टॉक स्प्लिट की एक्स डेट अनाउंस कर दी है, वो भी मैं आपको बता दूं। एक्स डेट है थर्टीन सितंबर, यानी उससे पहले जो भी खरीदेगा वो बोनस और स्टॉक स्प्लिट के लिए एलिजिबल होगा। तो बाजार का हाल देखा आप सभी ने, आज बहुत ही तगड़ा देखने को मिल रहा है।
लेकिन अब क्या करना चाहिए, क्यों भागा बाजार, इसके बारे में भी जरा जान लीजिए। आंख बंद करके खरीदना सही नहीं है। ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है मार्केट में जो इतनी तूफानी तेजी आ जाए। एंड आपको सबसे पहले तो मैं डाउ फ्यूचर्स का अपडेट देना चाहूंगा। डाउ फ्यूचर्स में 220 पॉइंट्स की तेजी है आज। एंड देखते हैं कैसा खुलता है। अच्छे खासे गेंस दिख रहे हैं। मैंने लेट नाइट कल वीडियो बनाई थी जहां मैंने आपसे कहा था हो सकता है डाउ जोन्स आज हरे निशान में बंद हो और हमारे भारतीय बाजार में अच्छा सेशन हो, लेकिन डाउ जोन्स तो हरे निशान में बंद नहीं हुए, लेकिन भारतीय बाजार में अच्छा नहीं, बहुत अच्छा सेशन रहा। अगर मैं क्रूड की बात करूं तो क्रूड ऑयल से भी कोई ज्यादा अच्छे संक नहीं नहीं अच्छे हैं, अब हो गए हैं अच्छे, दो परसेंट गिर गया है क्रूड। मैंने अभी थोड़ी देर पहले देखा था तो फ्लैट टू नेगेटिव था, लेकिन अभी दो परसेंट नीचे ट्रेड कर रहा है, तो ये अच्छा है। लेकिन स्ट्रेंथ आ रही है रुपए में। आज आप रुपए की मजबूती देखिए, सुबह से कंटिन्यू स्ट्रेंथ बढ़ती जा रही है। एंड फाइनली अब 79.48 के लेवल्स पे ट्रेड कर रहा है। 80 के ऊपर निकल गया था, आपको याद हो कल, तो अभी 79.48 पे 48 पैसे की मजबूती कहीं ना कहीं आज के सेशन में आपको देखने को मिल रही है। लेकिन ये सब प्राइस दिन हो गया है। देखिए अब मार्केट में साढ़े चार सौ पॉइंट्स की रैली कोई छोटी रैली नहीं होती है, तो सब कुछ प्राइस दिन है मेरे हिसाब से बाजार में। क्या अब करना चाहिए दोस्तों? आज के सेशन में जो ये तूफानी तेजी है, दोबारा से जो लेवल्स हमने लगाए हैं 18,000 के, उसी के आसपास कहीं ना कहीं जाती हुई दिख रही है। लेकिन अब मेरे हिसाब से थोड़ा प्रॉफिट बुक करें एंड इतना अच्छा मिल रहा है आपको ट्रेडर्स के लिए, इन्वेस्टर्स के लिए तो बने रहें बाजार में, जितना समय दोगे उतना पैसा बाजार देगा। लेकिन ट्रेडर्स के लिए थोड़ा सा आपको अभी प्रॉफिट बुक करना चाहिए, या फिर 17,500 का अब एसएल हो जाएगा। एसएल दूर है, मुझे पता है, बहुत ज्यादा दूर हो रहा है, क्योंकि उससे पहले दोस्तों निकल ही नहीं रहा है। अगर आप छोटा भी लें तो 17,575 का लिख सकते हैं, उससे पहले मेरे हिसाब से तो छोटे में कोई बनेगा नहीं, तो यही आपके लिए एक एसएल होगा। बाकी आज शॉर्ट कवरिंग ज्यादा है, बाकी लॉन्ग अनवाइंडिंग, शॉर्ट कवरिंग ज्यादा है, फ्रेश बाइंग कम है, तो ये भी आपको याद रखना चाहिए। ये जिस तरीके से ऊपर गया बाजार उस तरीके से ही आपको नीचे आता हुआ भी दिख सकता है, तो वहां आप शॉक ना हो जाएं, ये भी मैं आपको अभी बता रहा हूं। तो इसीलिए कह रहा हूं प्रॉफिट बुकिंग पे थोड़ा सा ध्यान दें एंड कोशिश करें अभी यहाँ पे फ्रेश एंट्री इग्नोर करने की। तो मेरे हिसाब से तो ये व्यू बन रहा है मेरा निफ्टी को लेकर। एक और चीज मैं आप सभी के साथ शेयर करना चाहूंगा, बाजार कहीं ना कहीं जो ये लोअर लेवल्स लगाए हैं उससे पहले के जो हाइस थे लगभग 17,700, उसके ऊपर क्लोजिंग मिल रही है आज, तो ये स्ट्रेंथ शो कर रहा है हमें। 17,850 तक कहीं ना कहीं जा सकता है, बट अभी मैं फ्रेश एंट्री के लिए राय नहीं दूंगा। एक तो कल मार्केट बंद है, फिर कल के दिन अब डाउ जोन्स कैसा ट्रेड करते हैं, आज कैसा करते हैं वो देख लेते हैं जरा, फिर हम परसों फ्रेश एंट्री लेंगे फ्रेश मूव के साथ, एक्सपायरी भी होगी तब देखते हैं कैसे क्या लेते हैं। बट एज ऑफ now अभी मुझे लगता है आपको फ्रेश एंट्री नहीं लेनी चाहिए बाइंग साइड पे, ना ही सेलिंग साइड पे। आपके पास पोजीशन है तो आपको इनफैक्ट थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक भी करना चाहिए। तो ये होगी मेरी वीडियो बाजार को लेकर, तूफानी तेजी थी आज के सेशन में। होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। Thank you so much for watching this video, have a great day guys.